आज आपसे टारो कार्ट के बारे में बात करना चाहती हूँ आज की मॉडर्ण टाइम में भी हमारे कुछ दूस ऐसे हैं जो टारो कार्ट के बारे में बहुत कम जानकारी रखते हैं आज मैं बेसिकल यही शेयर करना चाहती हूँ कि टारो कार्ट काम कैसे करते हैं और हम उनसे किस प्रकार गाइडेंस ले सकते हैं वे कौन से फील्ड हैं जहां टारो गाइडेंस बहुत जादा काम आ सकती है टारो रीडिंग, मेडिटेशन और स्पिर्चुयलिटी का सबजेक्ट है यह आपके नेर फ्यूचर को प्रिडिक्ट करने में मदद करता है टारो में हम मानते हैं कि फ्यूचर पहले से ही हमारे सबकॉंशियस माइंड में होता है इसलिए मेडिटेशन और वाइब्रेशन से हम अपने आंसर उससे प्राप्त करने का प्रियास करते हैं यही होती है टारो कार्ड रीडिंग टारो में हर कलर, साइन, सिंबल और नंबर का अपना अर्थ होता है टैरो रीडिंग सबसे ज़्यादा तब की जाती है जब हम confusion में होते हैं, जैसे कि career, marriage, business, etc. जब कोई व्यक्ति भ्रह्म में होता है, तो टैरो रीडिंग की मदद से अपना decision ले सकता है. टैरो आपको सही guidance देता है, तब ही तो टैरो cards को guidance cards भी कहा जाता है. आप टैरो से help लेकर अपनी goals को achieve करने का decision ले सकते हैं, अगर आपका कोई relation जैसे कि आपके parents के साथ, आपके partner के साथ, बच्चों के साथ problem में हैं, तो आप उस problem को जान सकते हैं, आप अपनी और अपने partner की desires और needs को जान सकते हैं, आपकी और उनकी energies negative हैं या positive, ये जान सकते हैं, obstacle क्या है, outcome क्या होगा, अगर आपको पता लग जाए, तो आप proper guidance लेने के बाद अपने relationship goals को achieve कर सकते हैं, open mind से guidance को मानिये और अपने actions को plan करें, टारो reading से आप near future में क्या होने वाला हैं, वह भी जान सकते हैं, टारो is just a mirror, it reflects only what is in your mind, आप अपने business और career के related भी guidance ले सकते हैं, जैसे कि आपके लिए business अच्छा रहेगा या job, टारो correct choice में help करेगा, आपके लिए दो business में से कौन सा business अच्छा है, दो jobs में से कौन सी job better है, टारो will help, शादी के time अगर दो choices में से confusion है, तो भी आप टारो से मदद ले सकते हैं, particular person से आपकी partnership कैसी रहेगी, ये भी टारो आपको guide कर सकता है, अगर आप कभी हाँ या ना में भी फस कई हैं, तो भी आप टारो की मदद ले सकते हैं, टारो, near future को predict करके या आपके confusions को clear करके, आपको भ्रम की स्तिती से बाहर निकालेगा, आपको guide करेगा और clarity देगा, बस आपको इस पर भरोसा रखना होगा, जैसे आप किसी अनजान जगा के सफर के लिए जा रहे हों, अगर वहां का guide map अपने साथ रखेंगे, तो सफर आसान हो जाएगा, tarot आपके जीवन सफर का guide map है, therefore it's said, faith is the key, आशा करती हूँ कि अब आप tarot card reading के बारे में बहुत कुछ जान चुके होंगे, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो like and share जरूर करें, हमारे चैनल को भी जरूर subscribe परें, ताकि कोई भी tarot guidance आपसे miss ना हो, so stay healthy, happy and prosperous, thank you.